हेलो फ्रेंड्स वल्कम टू माई चैनल हुमेपथिक एया मैं डॉक्टर जोती आज आपको बताने जा रहे हूं जैक पूर्ट के फार्दे जैक फूर्ट में रिस्सोर्स होता है विटामिन बी कॉम्पलेक्स का और जैक फूर्ट के रेगुलर खाने से बीपी हाइपर-प्रेटेंशन की कम्प्लेइन कम होती है बीपी मेंटीन करता है और कैंसर को भी प्रिवेंट करता है जैसे कोलून कैंसर हो गया डाजिस्ट्यू इस्थमा को कम करता है एनिमिया में एच बी इंप्रूब करता है और अगर किसी भी फीमेल में के चहरे पर रिंकल्स या डागनेस ब्लैक स्पोर्ट्स हो रहे हो तो इसके रेगुलर खाने से कम होता है इंक्रीज प्रोटीन बहुत जाधा होने के कारण प्रमोट करता है हेर ग इंप्रूब करता है इंप्रूब करता है डाजेशन को आईसाइट वीचन को भी डिम वीजन होगे है कुछ अधर इससे आईससे रिलेटिव प्रॉब्लम को कम करता है बूर्ण को हेल्दी रखता है ब्लेट सुगर मींटेन करता है थायरेट कंप्रेंड में भी बहुत ही है अब इसमें 100 ग्राम जैक फूट में कितना न्यूटरंस होता है 95 किलो गालोरी इनर्जी होती है कार्भोहड़र्ड प्रोटीन फैट और कोलेस्टरॉल जीरू लेवल होता है डाट्री फाइबर होता है सेलेनियम होता है 0.6 जो आगे साकी मिल्स से रिलेटिड बिमारी को कम क करता है इसलिए मिल्स को अगर जो जिनको इससे रिलेटिड कोई प्रोब्लम हो रहे है तो जैक फूट का डेली सेवन करना चाहिए फूलिट का भी 24 माइक्रोग्राम पाया जाता है विटामिन A, C and E पाया जाता है सूडियम है 3 mg and potassium है 303 mg, calcium 34 mg, magnesium 37 mg, phosphorus 36 mg and zinc भी 1 mg पाया जाता है थैंक यू सो मुच फर वाचिंग मैं वीडियो प्रोब्लम प्रोब्लम